हेलो फ्रेंट्स तुड़े विस्टेडी अबाउट गुरुप हाव देखते हैं हम यहाँ पर जो फॉर्मेशन है जो गुरुप फॉर्मेशन होते हैं उनकी मात्र स्टेजीज को डिस्कस करेंगे हैं जो बतर्सथाट एस स्टेज़ गREE हाब एक ट्री यह अबाट फॉर्मेशनेश न पर जायन पर घ्कस धो ओंवेंगे घ्ट्रा षिर घोन परन ़वसर सक्वास्वारश का बाढ।बबन हो न करनानी पाल, झालोर्बुमा सकेद सबक्वाद. जिन में में चित पालोव प्रेक्षपूक ड्री चित fine आव लोब हुआशी मेंट पालोव तै увидеть, में पालोव on N95 toाale एन नाव लेट एस गो एन एक बार इसको हिंदी में पढ़ लेते हैं यानि कि गुरूप जो समु गठन की कुछ अवस्ताइं होती है तैक मैंने बसाया है कि जो समु निर्मान की प्रक्रिया के जो विकास है वो पांथ चर्णों से गुजरती है जो प्रक्रिया है वो पांथ जो समु है उसके मानक किस तरह से गुरूप चलेगा कैसे इसके काम होगे क्या इसके Constition होगा क्या इसका उदेश होगा कौन इसको लीड करेगा कैसे इस लीडर को हम सेलेच करेंगे कैसे ने गृूप काभम एडमिट करेंगे यह और ते नॉम्ध का निर्मान होता है मानक उसके बनाए जाता है यह समूख गटन की कुछ अवस्ताएं थी यह जानना बहुत जरूरी है क्योंकि समूख किस प्रकार से बनता है यह को कि चुकि बहुत ही एक सेट अप में थी इसलिए हमने इसको आपको डिसक्रस किया एक बार इसको इंग्लिस वाला फिर देख लेते हैं कुछ बच्छों को उसको याद करने में प्रसानी होती है तो उसका शोटकट एक अब्रिवेशन टाइब बना सकते है एफसन पी ए एफसन पी बना लें फॉर्मि को आप याद कर सकते हैं हमारे मुख्य बिंदू पर आते हैं for which today's video is recorded the main point is function what are the functions of a group group क्या क्या काम करता है now let us start the central function of a group is to satisfy needs of its members किसी भी समू की जो मुख्य उसका point होता है मुख्य बिंदू होता है उसका वही है कि जो इसके सज़श्यों की जुरूरतों को पूरा करना different groups satisfy different needs अलगलग गुरूप बनते हैं, वों अलगलग वक्तियों की समूह की जो सदस्य होते हैं, अनकी अलगलग जूरतों को पूरा करते हैं इसलिए एक वक्ति अलग-अलग समूह के सदस्य हो सकता है प्रेफ प्रिट अप्रम इसे मेरे प्रवगिट पर्वी प्रेफित कि परप्राइड ड्रवीज के पिराइड ड्रते डिराइड एक पर अप्र डविलें आपकाट। प्रकारे क्या क्या है किसी भी समू का मुखे कारे अपने सदेश्चों की जुरूरतों को पूरा करना होता है विवन जुरूरतों को पूरा करते हैं समू एक प्रकार की समाजी की काई होती है जो सदेश्चों की इच्छाओं की संतुष्टी के लिए ऐसे उप्यूप प्लेटफार्म प्रदान कराते हैं जो कहीं और अपलब्द नहीं होते हैं ये जो प्रकारे हैं ये मुखे रूप से हैनि उस समू, उन जुरूरतों को पूरा करते हैं, जो कहीं और करना मुश्किल होता है, इसलिए इसके प्रकारे में ये में जोड़ी गई है, इसका में काम होता है, जुरूरतों को पूरा करना, अब इस प्रकार से देखेंगे, हम अगली स्लाइड में देखते हैं, कि there are 10 functions, major functions of a group, or you see that I have these 6, 7, 8, 9, 10 functions, the last 5 functions are in red color, because these functions we will discuss in the next video, because if I discuss this in this video, then video will become a little bit longer, so in this video today we will discuss only 5 first functions, first one is the major functions of groups are to provide security to its members, status improvement, development of self-esteem, satisfaction of psychological and social needs and group helps in goal achievement, these things are in context of members, this means to provide security to its members, status improvement of members, development of self-esteem of members of the group, satisfaction of psychological and social needs of the members of the group, and goal achievement members of the group. and cumulative goal of the group also, now let us decide, discuss, एक बार इसको इंदी में पढ़ते हैं, वही बात मैंने आपको दुबारा बताई कि नीचे वाले जो पाच हैंवा अगली वीडियो में डिसकस करेंगे, इसलिए इसको मैंने लाल कर दिया है, अब आप देखिए, समूख के परमूख कारे, शुरक्षया पदार करना, किसको सदस्यों को, एसियत को निखारना, किसकी गुरुप के सदस्यों की, आतम संबान का विकास करना, मनोग्यानिक और समाजिक जुरुतों की पूरु करना, किसका, वो भी सदस्यों का, और लक्षय उपलग्दी में मदद करना, इन पाच प्रकारों को अब इस वीडियो में आप दिसकस करेंगे, अब एक बाद, let us see one by one, security, groups provide a very important thing that is psychological comfort, that psychological comfort helps in a feeling of sense of security, and that sense of security, if you have individual feeling of sense of security, that itself is enough and group provides that, groups ease, feeling of insecurity, that occurs due to loneliness, when people are lonely, there is a feeling of insecurity, that develops slowly and slowly and that feeling of insecurity is removed or eased by the groups, proximity of people provide psychological comfort, that enhances feeling of security, which already I discussed, next, status, being a member of group which is considered as a symbol of status by society, automatically it establishes the status that satisfies the need of power, I want to clarify in this is, when individual becomes a member of a group and that group has some status symbol, society people think that becoming a member of that group is very important, means some elite member can become a member of that group, when individual becomes that member, this means the status of that individual becomes higher automatically, that is by virtue of becoming member of that group, that's why it has been said that being a member of a group which is considered as a symbol of status by society, automatically establishes the status that satisfies the need of power, as the nationalists, once more on the一起 of जैलो, status में अगर ऐस्तिती कह सकते हो, आप हैसित कह सकते हो, एक समू के सदसे होने के नाते, जिसे, यहाँ पर यह समू के बात हो रही है, जिसे समाद दोड़ा प्रतिश्टा के प्रतिख के रूप में जाना जाता है, व्यक्ति स्वत ही ऐसी प्रतिश्टा पा लेता है, जो की सकती अधिकार के जो रूप को पूरा करता है, यानि किसी समू का सदसे बनने पर जिसकी कोई प्रतिश्टा होती है, व्यक्ति का जो स्टेटेस है, उसकी ऐसीट है, अपने आप बढ़ जाती है, ना दर लेक्स्ट फंक्शन इस सेल्फ एस्टीम, मेंबर्शिप ओब ग्र आप बढ़ जाती है, अब इसको बार जाती है, आत्म सम्मान की बात हम करते है, समू की सदस्यता एक व्यक्ति की आत्म अधारना को बढ़ाती है, जिसके प्रणाम शुरू व्यक्ति का आत्म सम्मान बढ़ जाता है, यानि हम कह सकते हैं कि जो आत्म अधारना है और आत्म सम्मान है, दोनों जुड़े हुए हैं, आत्म अधारना को अगर बढ़त मिलती है, उसको कुछ फाइदा होता है, तो सुभाई ग्रूप से आत्म सम करता कौन, समु, ताज पहल ने बताया है कि लोग जिन समु से संबंदित होते हैं, वे समु, उन के लिए गर और आत्म सम्मान का एक महरतो कुण स्रोत होते हैं, ना लेक्स, नेक्स नेक्स इस, सैडिस्पेक्शन ओप साइको सोशल नीड्स, यानि कि, वटर दा साइकोलोज अपन के भावन, अपनेपन कीभावन, ऑनिटाशंस रखाली कि ऑनि गर खाली कि भावना, अपनेपन की भावना, यूपटा ऑनिखावना, बताय कि ऑनिट्वेशं लोग इपक पिज़ कोंटेंगे क्यूम अज़ूणs, यूजेंच, वीयूजट और характерsetने शब्स्ट रख in the meeting, फिरेफ्क चल्म मननननि इग मेब जा थीजर, तेरण प्रफोरी कि अुझट अचीजर प्रफों कि ओुझ कि अलिखेएफ कि आंगा। आर्ज, ताकत, सकती, शासन की जोस के अंदर requirement होती है, वो groups की मदद से होती है, अकेले में वो नहीं पाई जा सकती, for that reason people join groups and this way group helps in goal achievement of individuals, now एक बार इसको इंदी में देखिए, मनो समाजिक जूरतों की पूर्ती के लिए, समो, सदस्यों की मनो समाजिक आउसकता हो, जैसे अंत के अपने-पन की भावना कांसे आएगी वो, जब आदनी किशी समू का सदस्य होगा, तभी मनो समाजिक जूरत तो पूरा करने में मदद करते हैं, प्रेह्ना भी मनो समाजिक जूरूत है, लक्से उपलब्दी, यहां पर व्यक्ति के लक्से उपलब्दी की बात कर रहे हैं व्यक्ति समू में सामिल होते हैं, क्योंकि समू उनके उन लक्सों की प्राप्ति में मदद करते हैं, जिने उनके लिए अकेले हासिल करना मुश्किल होता है. सबसे अच्छा उधार इसका होता है राजनिती करना राजनिती में वक्ति तभी सामिल होते हैं किसी राजनिती पार्टे के तभी सामिल होते हैं जब वो अपनी किसी गुरूप अपने किसी लक्से की तरब बढ़ते हैं और जिनका वो राज निती में अकेले कोई गोल को पाना लक्से को लब्दी करना आसान नहीं होता है Dear friends, this was today's topic, that group, how it forms, five stages मैंने बताया था, FNSPA, forming, storming, norming, performing, adjoining, उसके बाद what are the functions, हमने five functions इसके यां discuss किये है, security, status, what are the goal achievement, and etc and etc. अगले parts, जो functions होते हैं group के, हम next video में discuss करेंगे, तब तक के लिए, thanks, we'll meet you next time, thank you friends, if you have any query, any doubt, any complaint, kindly mail to me, vamasujit at the rate of yav.com, you can mail your critical suggestions, they will be highly appreciated, thank you friends.